माननिय प्रधान मंत्री जी, वारानसी के सेंट्रल हिंदू बोईज स्कूल के कक्षा बारवी विज्ञान के छात्र अभिशेक कुमार गुपता हमारे बीच हैं और अभिशेक आपसे अपना प्रश्ण का समाधान चाहते हैं. अभिशेक कुमार गुपता अपना प्रश्ण प विद्ध्यारती हूँ, मेरा प्रशन आप से ये है सर, कि मुझे और मेरे कुछ साथियों को अपनी शमताओं के विशह में एवं करियर आप्शन्स को लेकर कुछ इस परश नहीं है, जब इस बारे में सोचते हैं ना सर, कुछ समझी नहीं आता, हम पढ़ाई में तो अच्छे हैं सर, पर भविश्य की योजनाओं को लेकर अब तक उस्तेय नहीं किया, सर, कृपया हमारा मार्ण दिर्शन करें, धन्यवार, थैंक यू अविश्यक, महदय, इससे मिलता जूलता एक और प्रशन है, इसी श्रिंखला में अब हमारे साथ जुड रही हैं, बिहार से जवा जवाहर नवदय विद्याले की कक्षा, ग्यारवी की छात्रा, जूली सागर, जो माननिय प्रधान मंत्री महदय से अपना प्रशन पूछने के लिए उत्सुख हैं, मैं आपसे यह जानना चाहती हूं कि हम छात्रों की छीपी छमता का आकलन कैसे कर सकते हैं, धन्यवाद मह धन्यवाद जूली, महुदय एक और प्रशन इसी से मिलता जूलता है, एरेन अपना प्रशन पूछी ए। सवाल बड़ा गंबीर सा है आपका, क्योंकि बड़ा मुश्किल होता है, खुद को जाता है। मुझे पुरानी घटना याद है, एक मार एक लाइन स्क्रब के लोगों ने मुझे स्पीच के लिए बुलाया था, यह करीब चालिस साल पुरानी घटना होगी। और उन्होंने फिर चिठियाई जैसा उनका रहता है, कि आप अपना परीचे भेजिए। तो उसकारकम में मैं वक्ता था और एक चार्टर्ड एकाउंटन थे, वो उसकारकम के अध्यक्स थे, उनको भी चिठी गई, कि आप अपना परीचे भेजिए। तो उन्होंने कोई दस पेज का अपना बायोडेटा भेजा था। उन्होंने कब काम किया। मुझे आयत मैंने एक पोस्कार लिखा था, कि आपने मेरे विशे में जानने के लिए कहा है। मैं खुद को जाने की कोशिश कर रहा हूं। इसलिए अभी कुछ बताने पाऊंगा। और वहां मजा यह हुआ, कि उनका परीचे पढ़ने में कोई दस मिनिट गया। और मेरा परीचे पढ़ने में दस सेकंड ने गया। यह बास अही है कि खुद को जानना बहुत कठीन होता है। लेकिन जानने के तरीका क्या होता है। जानने का तरीका यह होता है कि अगर हम अमारे कमफर्ट जोन से बाहर निकलते हैं। प्रोटेक्टिव लाइफ में से बाहर आते हैं। और खुद को कहीं ने कहीं चैलेंज मोड में ले जाते हैं। तब पता चलता है कि मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, यह करने की मेरी क्षमता या है या नहीं है, दूसरा हम यह सोच सकते हैं, कि एक सप्ता भर के अंदर हम देखें, अगर हम थोड़ी डायरी अपनी बना दे, कि इस सप्ता में मेरे मेरे मन से कौन से काम की है, फिर द आप अगर साल भर अपनी एसी डायरी मेंटेंड करें तो आपको खुद को पता चलेगा कि मेरा एप्टिटूड ये है, मुझे अच्छा लगता है, इसको मैं ठीक से कर सकता हूं, और इसमें आपको किसी की मदद की जरूरत नहीं पड़ती है, थोड़ा अपने आप में, अब आपने देखा होगा, कि आज हमारे, मैं डिपार्टमेंट के लोगों को बधाई देता हूं, तो उन्होंने स्कूल के छात्रों को आज इस पूरे प्रोग्रेम को संचालन करने का अवसर दिया, और बहुत बढ़ी अडंग से कर रहे हैं, अब संभावना है, कि आज के बाद उन्हें से किसी को विचाराएगा, ये काम मैं कर सकता हूं, टीचर उनके होंके उनको भी लगएगा, अब जब भी स्कूल में फंक्शन होगा, इनको खड़ा करेंगे, मतलब एक आउसर मिला, उसने अपने आपको तयार किया, अब उसका आपको भी स्वास बन जाएगा, कि मेरे अंदर ये टालेंट है, होगा और नहीं होगा, ये कारगम के पहले साथ उसने सोचा नहीं होगा, कि मैं ये कर सकता हूँ, लेकिन आज के बाद जुरूर सोचेगा, कि मैं ये भी कर सकता हूँ, हो सकता है कि वो इसी को अपना प्रोब्रोशन बनाना ताय करें, तो आप आप देखेंगे वो पचासो चीजे पढ़ेगा, बड़े साहित्य की चीजों की नोड बनाएगा और सोचेगा कि मुझे इस प्रकार के फंक्षन में जाना है तो यह बोलना चाहिए, इस फंक्षन में जाना है तो यह बोलना चाहिए, इस फंक्षन में जाना है तो यह बोलना तो आपने उसको नर्चर करना चाहिए, आपने उसको आगे बढ़ाना चाहिए, अगर ये आप करते हैं, तो आप सरलता से कर पाएंगे, अपने आप को जान पाएंगे, दूसरा, केरियर का अपना महत्पफ होता ही होता है, हर कोई न सादू बन सकता है, न फकीर बन सकता है, ह और कभीकभी उत्तम तरकीय से जिम्हआवारियों को समाल करके हम पर कार सकते में हैं और इसे लिए जीवन में कैरिय का महत्मा उत्ना ही महत्व wär टो पूनभी देक्षिंग दिश्वया और तो उत्व कै लिसनते होने के अवसर बहुत आते हैं। लेकिन मेरे में ये ताकत है, अब आप देखिए, कुछी माबाप में, कोई बिच्चा ये कहिए, माँ, मुझे खाना पकाना अच्छा लगता है, बेटा अगर कीचन में चला जाए, माँ कैसे पकाती है, शुरू में तो माँ को अच्छा लगेगा, चलो मदद कर रहा है, मानों बड़ी महनत करके बहुत बड़ा श्यब बन जाए, तो वही माँ कहेगी, छोटा था ने, मैंने तियार किया था, कोई काम बुरा नहीं होता है, यह बाच है, उस आलखंड के अपने साथियों को लगए यह, क्या यार, दो दो घंडे कीचन में पड़ा रहता है, लिग हो सकता है, यह छोटी से रूची भी, उसके जीवन को बड़ाव दे सकती है, और हो सकता है, उसमें सोशल डिस्पॉंस कि अच्छा सेफ होगा और फिर ताय करेगा, कि मैं सिरफ बच्चों के नुट्रेशन पर ही काम करूंगा, बच्चों को क्या खाना चाहिए, कैसे पकाना चाहिए, बताईए, वो कितना बड़ा सोशल सर्विस करता हो जाएगा, इक ही व्यक्ति कैसे रहा से गुजर करके जि जिंदगी में अगर एकाथ एंटरन स्रेश में रह गए तो क्या हुआ, लाखों लोग देते हैं, कुछ लोग रह जाएंगे, तो इतना बड़ा टेंशन रखने की ज़रूत नहीं है, हमने डर के कारण पैर न रखे, इससे बुरा कोई अवस्था नहीं हो सकती है, हमारी मनस्तिती ऐसी होनी चाहिए, कि हम किसी भी हालत में डगर आगे बढ़ाने के लिए प्रयास करेंगे, एक बार विफल होंगे तो उसमें से सिखेंगे, दुसरी बार करेंगे, ये मिजार्त तो विध्यार्ती के जीवन में होना चाहिए, और विध्यार्ती कालखर अभ भीतर के विद्यार्थी परिशत को जीवित रखना चाहिए कभी भी 80 साल की उमर में भी विद्यार्थी को कभी मरने नहीं देना चाहिए जिंदिकी जीने का यही उत्तम मार्ख है नया नया शीखना नया नया जानना नया नया पहचानना धन्यवाद उमानेनिय प्रधान मंतर जी आपके मालग दर्शन के लिए